स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल BANKING CAREER पर। मेरा नाम उमेश यादव है। दोस्तों, कल आप सभी के रिक्वेस्ट पर मैं SBI Clerk Mains का एग्जाम कब हो सकता है उस पर एक video बनाया था। कुछ लोग बोल रहे हैं कि सर एग्जाम जो है SBI Clerk का 31 अक्टूबर को होने वाला है, अलग-अलग सोर्सेज पर सुन रहे हैं, उसके बारे में भी आप सभी को इस video में बताने वाला हूँ। और भी कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है SBI Clerk pre result और मेन एग्जाम को लेकर के आप सभी को इस video में बताने वाला हूँ। आप सभी के लिए video काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इस video को लाइक कर दीजिए और अपने चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों, video देखने के बाद डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइएगा, SBI Clerk Main exam के लिए एक फ्री ऑफ कॉस्ट मॉक का लिंक दिया हूँ, उसको जा करके जरूर अटेम्प्ट कीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मेमोरी बेस्ड पेपर टाइप का है, उसको जरूर कीजिएगा। दोस्तों, मैंने आप सभी को कल क्या बताया था, आरबीआई असिस्टेंट का मेन का डेट अनाउंस होने से कंफर्म हो गया है कि SBI Clerk Main का एग्जाम 22 नवंबर के पहले नहीं तो 22 नवंबर के बाद जो है हो सकता है। इसको लेकर के आज मैंने जो है कुछ लोगों से बात किया। एसबीआई का रिजल्ट जो है बहुत जल्दी आने वाला है, ऐसा मुझे इन्फॉर्मेशन मिला है, और मेन का एग्ज़ाम जो है नवंबर के मंथ में पॉसिबल है। ये बातें जो है मैं आप सबको कल बताया था और इसको लेकर के जो है आज मैंने बात किया है, तो कंफर्म पता चला है कि रिजल्ट जो है इस मंथ में जो है आ जाएगा। अब बात करते हैं 31 अक्टूबर को लेकर के, जो आप में से कैंडिडेट पूछ रहे हैं कि सर अलग-अलग सोर्सेज पर बताया जा रहा है। देखिए, 31 अक्टूबर को लेकर के मैंने आप सभी को बहुत पहले बताया था कि 31 अक्टूबर नहीं तो 1 नवंबर को जो है एग्जाम जो है पॉसिबल है, इस डेट में एग्जाम हो सकता है। लेकिन आरबीआई का डेट आने से जो है ये डेट जो है मुझे नहीं लगता है कि इस डेट पर एग्जाम होगा। आज मैंने इसको लेकर के आया हूँ, डिजिटल से भी मैंने बात किया था, मैंने पूछा कि सर आप लोग के पास डेट आया है क्या 31 अक्टूबर का, उन लोगों ने बताया कि नहीं अभी डेट नहीं आया है, 31 अक्टूबर को लेकर के बताया कि डेट नहीं आया है। दोस्तों, अगर 31 अक्टूबर को मान लें कि अगर एग्जाम होने वाला होगा, अगर बिहार के इलेक्शन को, आई बी पी एस जो है साइड करके अगर एग्जाम कंडक्ट करवाती है, तो आज जो है 13 अक्टूबर है और 1 से 2 दिन के अंदर में SBI Clerk pre का रिजल्ट आ जाएगा। तो मैं आप सबको ये बताना चाहता हूँ कि आप किसी भी सिचुएशन के लिए आप रेडी रहिए, क्योंकि आपको पता है कि एग्ज़ाम जो है अब स्टार्ट हो गया है और एग्ज़ाम जो है सभी एक के बाद एक होंगे। अपने को बस अपने प्रिपरेशन पर ध्यान देना है और सबसे इंपॉर्टेंट है आप लोग SBI Clerk के लिए काफ़ी दिनों से प्रिपरेशन करते आ रहे हैं, तो एग्ज़ाम जो है बहुत जल्दी डेट जो है अपने को पता चल जाएगा। लेकिन एक एक मिनट टाइम है, आप लोग अपने स्टडी पर लगाइए। जैसे कोई इंपॉर्टेंट जो है इन्फॉर्मेशन मिलेगा मैं आप सभी को प्रोवाइड कर दूंगा। और दूसरी बात है दोस्तों, Current Affairs का टॉपिक को लेकर के आप लोग पूछ रहे हो कि सर हम लोग कब से पढ़े एसबीआई के लिए और आरबीआई असिस्टेंट के लिए, तो आप लोग जो है जनवरी से लेकर के और अगस्त का जो अफेयर क्लाउड का जो, अ, PDF में जो उन्होंने जो बेस्ट PDF प्रोवाइड किया उसको आप पढ़िए और मार्च के बाद से जो है पूरा डिटेल में पढ़िए। ऐसे तो जनवरी से लेकर के और अगस्त का जो PDF प्रोवाइड किया उसमें बेस्ट और फाइनेस्ट क्वेश्चन है उसको भी आपने किया तो आपके एग्जाम में काफ़ी अच्छे स्कोर होंगे। लेकिन जो पहले से आप कंटिन्यू, अ, पढ़ते आ रहे हैं तो उसको आप कंटिन्यू रखिए और जनवरी से लेकर के और अगस्त तक वो PDF पढ़ लीजिए, आपका जो है सब कुछ उसमें कवर हो जाएगा। आप में से जिन कैं-, जो कैंडिडेट ले लिए हैं तो बहुत अच्छा है, अगर नहीं लिए होंगे तो आप जाकर के वो PDF को ले लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया हो। और दोस्तों, अभी आप एग्जाम के प्रिपरेशन पर फोकस कीजिए, एग्ज़ाम का रिजल्ट कब आएगा, डेट कब होगा, इसके बारे में मत सोचिए। आप सभी को ऑफिशियल जो है, जो भी न्यूज़ रहेगा आपको मिल जाएगा। मेरा आप सबको सिंपल एडवाइस रहेगा कि आप अच्छे से प्रिपरेशन कीजिए। Thank you so much, God bless you all.